नमस्कार मैं हूँ प्रिया सिंग और आप देख रहे हैं मधुवानी न्यूज आईए देखते हैं बिस्पी प्रखंड की महत्पूर्ण खबरे बिस्पी प्रखंड छेत्र के धिपूरा इस्थित इն्टरनेस्नल पबिक स्कूल के बगल में राज़त की ओर से सदस्ता अभ्यान लोगों को सदस्ता ग्रहन कर आते हुए प्रधी प्रखंड न कहा कि राज़त समाजवादी विचारधारा को मानने वाला दल है हमारे राश्ट्रिय अध्यक्ट स्री लालू प्रसाद्यादव का विचारों को सदस्ता ग्रहन समारों के माध्यम से पहुचाने की जिम्मेवारी हम लोगों को दिया गया है उन्होंने यहवी कहा कि यह पाटी गरीब, गुर्वा, अतिक पिछरा, पिछरा और जो लोग समाज के अंतिम पायदान पर खरे हैं उनके लिए हमारे राश्ट्रिय नेता हमेशा खरे रहते हैं वहीं बिहार के प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी प्रसाद यादव का सपना है कि सिक्छा स्वास्त बेरजगारी को दूर करने के लिए मुझे जो भी संघर्ष करना परेगा वो संघर्ष में गाउं से लेकर सदन तक करूँगा बिहार में बिरोजगारी चरम पर है चुनाव के समय 19 लाख बिरोजगारों को रोजगार देने वाले NDA गटवंधन कहां चला गया उन्होंने यह भी कहा कि मैं हमेशा जनपरतनीधियों के मान सम्मान के लिए मैं सरक पर हूँ और मेरा नेता सदन में उनके अधिकार के लिए अवाज उठाते रहेंगे वहीं जैजैराम यादव ने कहा कि प्रखंड में 20,000 सदस्य अभी तक बनाया गया है और सदस्य बनाने का लक्ष रखा गया है जो मैं सभी पंचायत में सदस्य अभ्यान को सफल बनाने के लिए पंचायत अस्तर पर सक्रिय कारेकर्ता को चिन्हित कर लिया है वहुत जल्द ही उनको प्रसिक्षन देकर पंचायत में जोड़ सोर– आभ्यान चलाय जाएगा जिसमें सैक्रो महिला एवं सैक्रो पूरुष ने राज़त पर आस्ता रग कर सदस्टा लिया है। जिसमें दो पहिया एवं चार पहिया वाहन को चेकिंग किया जा रहा था। जाच के दोरान कई दो पहिये वाहन अपना अपना रास्ता भी बदल कर गंतव यर अस्थान को पहुंचते दिखें। वाहन चेकिंग के दोरान OPA धक्ष हरीद्वार सर्मा के साथ SIP के सिंग सहित अन्य पुलिस कर्मी भी मौजूद थे। बाढ़ पुर्व तयारी को लेकर अंजला धिकारी सिरिकांत सिंहा ने वुद्वार को प्रखंड छेत्र के पस्मी भाग के सिग्या लालपूर रगावली एवं सदुल्लापूर इस्थित बांधू एवं विद्याले का निरिक्षन किया। बताया दे कि प्रखंड छेत्र के पस्मी भाग में करीब तीन दर्जन गाव एवं विनासकारी बाढ़ प्रतेक वर्स तवाही मचाती है। जनकारी के नुसार जगवन रगावली शिंग्या सहित एक दर्जन अस्थानों पर महराजी बांध की इस्थिती बहुत ही खराब बताया जा रहा है। भाईया एक पैकेट चाय पत्ती का देना। ये लीजे चाय पत्ती। भाईया मुझे कनीज की चाय पत्ती चाहिए। क्यों? कनीज चाय पत्ती में ऐसक है जो आपको वो ही चाहिए। कनीज चाय दुनिया की पहली GMP certified चाय पत्ती है जो कड़क और खुश्बुदार होने के साथ एकदम natural और pure है जो refreshing taste देती है। और एक बार इसको कोई पी ले तो कोई दूसरी चाय अच्छी नहीं लगती। कनीज चाय प्रीमियम क्वालिटी वाली चाय है जिसमें orthodox होता है जो body की immunity को बढ़ाता है। और डॉक्टर भी orthodox के सेवन की सलह देते हैं। कनीज चाय को आसाम के बागानों से चुन कर लाया जाता है और natural तरीके से बनाया जाता है। अरे वा तब तो मैं भी आज से अपने घर कनीज चाय हिलाऊंगा और ये लिजे आपकी कनीज चाय पत्ती। आप भी आज ही कनीज चाय पत्ती लाईए और चाय का असली टेस्ट पाईए। कनीज प्रीमियम टी दिल की बात जुबापे। मदुबनी न्यूस को फेज़ूक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। यूटूब से देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले।